तो आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं यूनिट 5 के important question और उसके solution के बारे में आपको इस वीडियो में 10 marks के question कौन कौन से आते हैं हुए मिलेगा और 7 marks के और 2 marks के कौन से question आते हैं 10 marks वाला question अगर आप solve कर लेते हैं तो यूनिट 5 आपका पूरा solve हो जाएगा 27 marks के भी हो जाएगे 2 marks के भी हो जाएगे तो यह question जो आपके सामने दिया गया या 2021 वाले question पे उबर में पूछा गया आप वहाँ से जाके देख सकते हैं तो यहाँ पर लिखा what are the function of PSC तो पहले आपको function लिखना PSC का तो यहाँ पर function लिखा गया PSC का और जो भी communicable disease हो उसको भीन्ती करने का का मारा PPSC करता है जो इन्वार्मेंट्र सेनिटाइएटवन है उसको जो maintain करने का का मारा PSC करता है और हमारा जो EMS EOD program है Materal and child health services है यह भी provide करने का काम मारा PSC करता है और इसके साथ साथ जो भी family planning ऐसे में मदद हमारा प्रामरी हेल्थ सर्विसेज भी करती है अब बात करते हैं इट प्रोवाइड स्कूल हेल्थ सर्विसेज यह क्या करता है प्रोवाइड करने का काम करता है और इसके साथ साथ हेल्थ एजूकेशन भी प्रोवाइड करने का काम करता है और हमारा जो प्रोवाइड करता है यह न काम होरा, पीएस्टी करता है अब आगे बात करते हैं, community service in ruler area, तो यहाँ पर question पुछागा है, elaborate community service in ruler area, with improvement is sensitization with health promotion activity in school, तो पहले देखते हैं, community service in ruler area तो इसके बारे देख लेते हैं तो यहाँ पर लिखागा है, community service तो सबसे पहले देखते हैं community service क्या होती है community service एक ऐसा work होता है जो कि एक person या group of people के द्वारा provide किया जाता है किसी other person को ताकि उसको benefit मिल सके ठीक है उसको बोलते हैं community service अब बात करते हैं ruler area ruler area उसको बोलते हैं जहां पे एक square meal में 1000 person रहते हैं उसको बोलते हैं ruler area बोलते हैं ruler area उसको बोलते हैं जहां पे कम population रहती है उसको बोलते है ruler area जैसे village हो गया ठीक है उसको बोलेंगे ruler area अब बात करते हैं ruler health services क्या होती है ठीक है तो आपने यहां पे community services क्य होती है Runner Area क्या होता है इसके बारे में आपने देख लिया है तो Health Services होती है ये हमें हमें क्या करती है क이다 ki यह कि रूइलर हैरी area में जो भी persons हैं ठीक या रह रहे हैं उनको Health Care Services Provide करने का काम करें और जो Room Health Services होती है इसमें जैसे हमारा हो गया कि prevention care services प्रोवाइट करने का काम किया जाता है, डाइगनोस्टिक सर्विसेश प्रोवाइट करने का काम किया जाता है, ट्रीटमेंट सर्विसेश प्रोवाइट करने का काम किया जाता है, और इसके साथ रिहाविलेशन जो सर्विसेश हैं, यह भी प्रोवाइट करने का काम हमारे आप हैं यह क्या करते हैं कि जो रूलर हेल्थ सर्विसेज यह प्रोवाइड करने का काम करते हैं आगे बात करते हैं यहां पे कुछ जो हैं रूलर हेल्थ सर्विसेज लिखे गए हैं तो पहला हमारा आता है प्रामरी हेल्थ सर्विसेज प्रामरी हेल्थ सर्विसेज क्या करत तांकि यह जो भी रूलर एरिया में जो भी persons हैं उनको health care services provide करने का काम करता है जैसे की routine checkup की services provide करता है कौम जो vaccination है उसकी services provide करने का काम करता है और इसके साथ health education की जो services है यह provide करने का का हमारा primary health service करता है ठीक है आगे बात करते हैं emergency medical services अमर्जनसी मेड़िकल सर्विसे जो होती है यह क्या करता है कि मेड़िकल केर है मेड़िकल केर है क्विकली मतलब बहुत ही जल हमारे रूलर एरिया में जो भी परसन से रह रहे हैं उनको प्रौपारइड करने का IS जैसे खाहे माल़िजे कोई इसे क्या करेंगे 102 पी करेंगे तुरंद किया करेंगे, ambulance को बुला लेंगे, तो यहाँ पर emergency medical services प्रोवाइट करता है, और इसके साथ emergency medical technician जो है, यह भी रूलर एरिया में जो भी persons है उनको medical care services provide करने का काम करता है आगे बात करते हैं टेली medical services आपको example समझाते हैं मान लिजे कोई आपका best doctor मान लिजे मुंबई में रहता है आप किसी रूलर एरिया के आप मान लिजे आप बीमार पढ़ गए रूलर एरिया में तो आप क्या तरह आप क्या करेंगे उस doctor के पास phone मिला के आप बोलेंगे कि मैं बीमार हूं आप अपनी बीमारी बताएंगे वह क्या करेगा वहीं से वह बीमारी का इलाज बताएगा ठीक है तो यहां पर लिखा गए these services use technology to provide medical care तो इसमें क्या होती है technologies का use किया जाता है medical care के लिए ठीक ह यहां पर वीडियो कॉल्स के थुरू ठीक है जो doctors होते हैं या क्या करते हैं कि उस patient को monitor करने का काम करते हैं और उसको diagnose करने का काम करते हैं उसको बोलते हैं टेली medical services ठीक है तो आगे बात करते हैं हमारा अगला आता है specialist health care services ठीक है इसमें क्या होता कि एक इसमें एस्पिसल जो होते हैं एस्पिसलाइज जो ट्रेनिंग एंड एक्सपर्टीज होते हैं जो health care services प्रवाइड करते हैं माले जो कोई महिला है ठीक है हुए ruler area की है अब उसको अब कोई एक specialist जो person होगा ठीक है उसके लिए gynecologist जो होगे उसके लिए best जो है health care services प्रवाइड कर करेंगे और mental health services भी एक होनी चाहिए हमारे ruler area में तो आपके ruler area में पहले क्या होना चाहिए एक gynecologist होना चाहिए एक ट्रियाडेशियन होना चाहिए और इसके साथ साथ एक medical health services होना बहुत ही जरूरी है ठीक है आगे बात करते हैं dental care services के बारे में तो dental care services जो है या क्या करता कि जैसे क्या जो cleaning बोल सकते हैं cleaning जो services है या routine check-up services है और जो treatment है जो dental issue से जो भी related dental issue है उसको treatment provide करने का काम कर रहा है services ठीक है अब बात करते chronic disease management चो इसमें क्या है कि ruler health services में also focus on managing chronic disease जो हमारा ruler health services है या क्या करता है main focus है क्या करता कि जो भी chronic disease है उसको manage करने का काम करता जैसे हमारे chronic disease हो गया डावटीna हो गया ठीक है तो यह हमारा ruler health services में ही आते हैं आगे बात करते हैं जो material and child health services जो इसमें क्या होता कि these services are focused on providing health care to mother and children तो यह क्या करता कि जो हमारे यह services है यह mother को और children को health care services provide करने का काम करता है जैसे इसमें health care services हो गया कि जैसे prenatal care prenatal का मतलब कि जैसे baby birth होने के बाद जो mother को जो भी health care services दी जाती है उसको बोलते है prenatal care और ant natal care जो care होता ant natal मतलब जब कोई भी omen pregnant रहती है pregnant के time जब उसको health care services provide की जाती है उसको बोलते ant natal care and prenatal care services provide की जाती हो है वह हमारा आता है material and child health services में आगया होगा अब आगे जो question में पूछा गया है पूछा गया है कि with improvement is sanitization तो आपको improvement is sanitization लिखना है तो बहुत important है with health promotion activity in school तो आपको यह question एक question यहां से हो गया दूसरा question ए हो गया तीसरा question हमारा ए हो गया तो तीन question आपको यहीं पे solve हो गया तो आएए बात करते हम हमारा जो अगला आता है improvement in ruler sanitization तो देखे 2022 में यह भी question पूछा गया था है 7 marks में तो आपको ध्यान से एकदम पढ़ना इसको तो हमारा जो है in 1986 the central ruler sanitization program is launched जो हमारा 1986 में यह हमारा program जो है यह launch किया गया था है इसका main goal यह है कि जो quality of life है ruler population में उसको improve करना ठीक है main motive यह ही पहले देखते थे कि पहले लोग जो है toilet bathroom के बाहर जाते थे लेकिन अब घर घर क्या हो गया सौचाला हो गया लोग अपने घर ही वहाँ पर करते हैं कि जाना कोई गंदकी नहीं होती है ठीक है जब यह program चला गया था तबसे होती सुधार हुआ है ठीक है आगे बात करते हैं this is direct link between water and healthcare हमारा जो improvement in ruler sanitization है यह क्या करता है डारेक्ट लिंक करता है water और health care से ठीक है अगर कोई भी person है अगर उसको जो साफ पानी अगर वह साफ पानी sanitize पानी पीता है ठीक है तो माली जो इसको कोई भी बीमारी नहीं हो सकती ठीक है वह healthy रहेगा ठीक है अगर वह क्या करता कि अगर साफ पानी नहीं पीता है sanitize जो hygienic जो water वह नहीं लेता है तो वह person क्या हो जाएगा बीमार हो जाएगा तो यहां से इसको लिख सकते हैं आप बात करते हैं Ruler Sanitization Program in India कौन-कौन से Ruler Sanitization Program इंडिया में चलाए गए थे तो आपको पता है पहला हमारा था सच भारत अभियान आपने देखा हुगा सच भारत अभियान ठीक है Ruler Area में अगर रहते होंगे तो आपने देखा हुआ This is Ruler Clean India Mission ठीक है यह क्या है यह Clean India Mission है ठीक है भारत को सच बनाए रखने का एक Mission है ठीक है इसका गोल क्या है कि खुले में सौच को रोकना है खुले में किसी को सौच करने से रोकना है ठीक है तो इसका गोल है अब बात करते हैं सूलब सौचाल है आपने यह भी देखा होगा सूलब सौचाल है तो इसका फुल फॉर्म यहां पर लिखा गया है सूलब इंटरनेशनल सोसल सर्विस औरगनाईजेशन ठीक है यह इसके जो फाउंडर थे डाक्टर बिंदेस्वर डाक्टर बिंदेस्वर पाठक इसके क्या थे फाउंडर थे और तीसरा हमारा यहां पर जो रूलर सिर्नेटाजेशन प्रोग्राम था यह हमारा था ड्राइट ट्वालेट ठीक है इसमें क्या होता था कि इसमें मान लिजे कि यहां पर पर काउ है आपको थोड़ा इक्जामपल से समझा के बताते है एक अच्छी तरह से तो यहां पर मान लीजे काउ है ठीक है मैंने यहां पर काउ करता है यूरीन यहां पर लिख लेते हैं अब यूरीन को या इसको जो भी अड़ा गोवर है उसको क्या करेंगे एक हम एक गड़े में इकठा कर लेते थे ठीक है अब यहां पर एक गड़ा बना लिए इसमें क्या कर लेते हैं इकठा कर लेते तो इसको बोलते हैं बायो डाइजेस्टर बायो डाइजेस्टर ठीक है बायो डाइजेस्टर बोल देते थे अब क्या करते थ इसमें जो यूरिन था और जो गोवर था इसमें कुछ दिन तक रहता था ऐसे फिर का करते थे इसको हम इसमें जो गैस निकलती थी जिसको हम बोलते थे बायो गैस ठीक है बायो गैस निकलती अब इस बायो गैस का हम क्या करते हैं कूकिंग में यूज कर लेते हैं कूकिंग मे वह भी इस Buce Pan ये हम यूज करते हैं यहां पर हो गया अब इसके साथ सः जो भी जीजें यहां पर बची है मान ले जये Maagalis निकल गई अब यहां पर जो भी चीजेष ती उसक्तिते ती उसके कै अका करते थे बायो फर्टिलाइजर के रूप में हम यूज करते थे बायो फर्टिलाइजर बायो फर्टिलाइजर के रूप में हम यहाँ पर घांस बना देते हैं ठीक है बायो फर्टिलाइजर के रूप में यूज करते थे अभी इस घांस को क्या कौन खाता था यह हमारी गाय खाती तो यह चैन ऐसे चलती रहती थी तो dry toilet का हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे इसको अच्छे जगा इसका हम use कर रहे हैं ठीक है अब बात करते हैं इसके objective के बारे में इसके objective पहला है enhance of the general quality of life in ruler area जो ruler area है इसमें जो quality of life है इसको improvement करना पहला objective है हो गया दूसरा objective है है कि जो disease हो रही थी जो disease हो रही थी उसको हम क्या करने लगे prevent करने लगे ठीक है जो भी अगर जहाँ पे sanitization नहीं होता जहाँ पे साप सफाई नहीं होती थी ठीक है लोग खुले में सौच जाते थे ठीक है तो उससे क्या होती गंदगी होती थी गंदगी होने से लोग बीमार होते थे तो यह program चलाने से क्या हो गया है कि यह जो है इसको prevent किया गया disease होने से ठीक है कि उनको जो sanitary habits है उस वह प्रवाइट की गई ठीक है और जो रूलर एरिया में जो भी school है वहाँ पे शूलब समचाले बनवाए गए ठीक है सब इस चीज़े वहाँ पे मतब उपलब्द कराए गई ठीक अगला दिया गए इसका objective है eliminate open defection इसका मतलब है कि खुले में सौच जाने से रोका गया ठीक है इसको यहाँ पे improvement in ruler sanitization जो program चलाया गा था central ruler sanitization program ठीक है जब यह launch हुआ था है इससे क्या हुआ कि लोग खुले में सौच जाने से यहाँ पे उ in school कभी कभी यह 7 marks में भी पूच लेता है तो आपको ध्यान से इसको देखना है तो यहाँ पर देखते हैं health promotion in education in school ठीक है तो बहुत important 7 marks में पूचा जाता है तो यहाँ पर पहले देख लेते हैं health promotion होता क्या है health promotion का मतलब है कि जो health है उसको enhance करना उसको improve करना तो इसी को बो ठीक है अब बात करते है health promotion in school के बारे में जो भी schools users हैं जितने भी schools users हैं उसको क्या करना कि उन्हें उनके health को improve करना है और उनके health को protect करना कि मतलब कि जो उनको बीमारी होने से बचाना है मतलब उनको infection होने से बचाना है उनको disease होने से बचाना है और उनको contaminated water से बचाना है ठ रूम गंट का मतलब है कि लोगों को health education के थिरू लोगों को improve करना है ठीक आगे बात करते है health education in school के बारे में तो इसका जो mission है इसका mission यही है कि लोगों को जितने भी student है उसको knowledge provide करना उसको जो skill provide करना जिसके वज़े से वह एक successful learner बन सके और जो healthy adult बन सके ठीक है आगे बात कर जो हमारा school health education program है यह क्या करता है कि जो health risk है उसको minimize करने का काम करता है health risk जैसे हमारा हो गया तंबाकु use करने से बचाता हमारा health जो school health education program है यह क्या करता है poor nutrition से बचाने का काम करता है और जो drug and alcohol uses करने से बचाता है और जो physical activities के lack होने को भी बचाता है अब बात करते हैं Health Education Health Education में पहला आगया कि Health Education क्या करता है कि Health को Promote करने का काम करता है Health को Maintain करने का काम करता है और Health को Restore करने का काम करता है आगे बात करते हैं Health Education Method तो इसमें पहला आथा Provide More Detail Information and Guidelines तो इसमें पहला इसमें आगया हमारा जैसे हमारा आगया education focus on the attitude change by तो इसमें books आगये, literature आगये, discussion आगये, internet आगये, brochures आगये अब आगे बात करते हैं, दूसरा आगया provide basic information तो पहले इसमें आगया leaflets आगये, calendar आगये, articles and newspaper आगये, tv and radio आगये और तिसरा हमारा आता है drawing attention to a particular problem तो इसमें आगये हमारा tv, sports आगये, posters आगये, campaigning आगये जो camps लगते हैं, अब बात करते हैं इसके objective के बारे में objective क्या है, पहला कि यह quality of life है उसको improve कर देता है मतलब कि to increase quality and year of healthy life यह क्या करता है कि life की जो quality उसको improve कर देता है और लोगों को जो जीने की मतलब दासा उसको improve कर देता है ठीक है और यह क्या करता है कि जो भी function है उसको maintain करने का काम करता है और इसके साथ साथ जो concept of health है उसको भी define करने का काम करता है और फिर अगला दिया गया है to develop the health attitude जो health attitude है उसको भी develop करने का काम करता है और यह जो है to increase knowledge of the factor that affect health और यह क्या करता कि जो भी factor जो मतलब health को affect करते हैं उसको भी knowledge को improvement करने का काम करता मतलब risk जो factor है उसको identify करने में भी help करता है आगे बात करते हैं कि जो to improve the school and community health status यह क्या करता कि जो हमारे health education in school है यह क्या करता कि जो school है school health status और community health status उसको improvement करने का काम करता है अब बात करते हैं अगला हमारा दिया गए school health services ठीक है जो school health services है यह हमारा important है तो पहला इसमें आता है health education आता है health education जैसे आगया physical education आगया physical मतलब जैसे exercise से related आगया nutritional जो education आगया ठीक है आपको कौन से diet लेनी चाहिए यह सभी चीज़े आपको बताए जाती है पर्सनल साजीन आपको कैसे साफ सुतर आपने आपको रखना है physical activity during school आप जब physical activity जो भी school में करते हैं जीज़े पीटीवटी देखेंगे खिलाया जाता है ठीक है environmental hygiene कैसे environment को clean रखना है ठीक है यह भी education दिया जाता है ठीक है आगे बात करते है immunization immunization जो भी school में बच्चे रहते हैं उनको immunize भी किया जाता है अब बात करते है physical education physical education में इसे games हो गया ठीक है physical trainings हो गई health education हो गया knowledge हो गया skill and positive attitude हो गया और हमारा हो गया social services हो गई तो अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम गुरूप से जुड़ जाई हो ही पर आपको इसको health mission है इसको टू पार्ट में divide किया गया है पहला हमारा आता है NUHM दूसरा हमारा आता है NRHM जो हमारे NUHM है यह हमारे NHM का पार्ट होता है यह लॉंच किया गया था first maill 2013 को ठीक है जो हमारे central government होती है यह कुछ person को appointment करती है जो क्या करते है जो हमारे यहनि यूजह से हमें इसको direct trade करने का काम करते है और monitor करने का काम करते है इसका जो यह इसका जो focus है focus area जो होती है यह क्या करता कि जो reproductive और जो metra और neonatal child adolescent health है उसको focus करने का काम करता है और इसके साथ साथ क्या करता है कि focus on the area of communicable non communicable disease और यह उस area focus करने का काम करता है जहाँ पर communicable disease हो और non communicable disease हो ठीक है अब बात करते हैं इसके aim या objective ठीक है कुछ भी बोल सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर aim और objective लिखेगा है इसमें कुछ करना नहीं है आपको ठीक है आप यहाँ से लिख लिजेगा आपको इसकी notes पूरी मिल जागी बहुत ही simple है ठीक है तो आपको वीडियो कर से लगी आप comment बाक्स में जरू से बताएगा और मिलते हमने इस्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई आपको पिरन टाई